Radhe Radhe everyone, mypacificwall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको सकट चौथ की व्रत कथा सुनाऊंगी। सकट चौथ की दो व्रत कथा प्रचलित हैं। एक व्रत कथा का वीडियो पहले चैनल पर आ चुका है और दूसरी व्रत कथा मैं आपको अभी सुनाने वाली हूँ। आप इन दोनों में से कोई भी व्रत कथा सुन सकते हैं। तो देखिए, व्रत कथा सुनने के लिए देखिए जहां पर भी आप कहानी सुन रहे हैं उस जगह को साफ कर लें। उसके बाद फिर हम एक थाली ले लेंगे और इस पर हम लोग स्वास्तिक बना देंगे। आप चाहें तो सीधे फर्श पर भी स्वास्तिक बना सकते हैं, फर्श को साफ करके, या तो आप कोई पटड़ा या चौकी ले सकते हैं। इसके ऊपर थोड़े से तिल रखेंगे और गणेश जी को विराजमान कर लेंगे। गणेश जी को विराजमान करने के बाद देखिए सुपारी से बने हुए गणेश जी हैं, आप मूर्ति भी ले सकते हैं। उसके बाद हम थोड़े तिल ले लेंगे और एक लोटा जल ले लेंगे। गणेश जी को तिलक करेंगे, लोटे पर तिलक करेंगे और अपने आप को तिलक करेंगे। इसके बाद तिल हाथ में लेके हम कहानी शुरू करेंगे। एक बार एक साहूकार और एक साहूकारनी थे। वह धर्म पुण्य को नहीं मानते थे, इसके कारण उनके कोई बच्चा भी नहीं हुआ। एक दिन पड़ोसन सकट चौथ की कहानी सुन रही थी। तब साहूकारनी उसके पास जाकर बोली, तुम क्या कर रही हो? तब वह बोली कि आज सकट चौथ का व्रत है, इसलिए कहानी सुन रही हूँ। तो साहूकारनी बोली कि चौथ का व्रत करने से क्या होता है? पड़ोसन बोली, सकट चौथ का व्रत करने से अन्न धन मिलता है और संतान की प्राप्ति होती है। तब साहूकार की बहू बोली कि यदि मेरे गर्भ रह जाए तो मैं सवा सेर तिलकुट करूंगी और चौथ का व्रत भी करूंगी। उसके गर्भ रह गया तो वह बोली कि मेरे लड़का हो जाए तो मैं ढाई सेर का तिलकुट करूंगी। उसके लड़का भी हो गया। तब वह बोली कि हे चौथ माता, मेरे बेटे का विवाह हो जाए तो मैं सवा पांच सेर का तिलकुट करूंगी। जब बेटे का विवाह तय हो गया तो वह विवाह के लिए चले गए। तब गणेश जी ने सोचा कि जब से गर्भ रहा है तब से रोज तिलकुट बोलती है, लेकिन अब तक एक तिल का दाना भी नहीं बांटा। अगर हम इसको परपंच नहीं दिखाएंगे तो कलयुग में अपने को कोई नहीं मानेगा। हम इसके बेटे को फेरों से ले लेंगे। जब उसने तीन फेरे लिए तो चौथ माता गरजती हुई आई और उसको उठाकर पीपल पर बिठा दिया। हाहाकार मच गया और सब उसको ढूंढने लगे। कुछ समय बाद गणगौर का समय आया। सब लड़कियां गणगौर पूजा के लिए दूब लेने जाती। उनमें जिस लड़की के साथ साहूकार के बेटे की शादी हो, हो रही थी वो लड़की भी जाती थी। जब वो लड़की पीपल के पेड़ के नीचे से दूब लेती तो पीपल में से आवाज आती, आ मेरी अर्धब्याही। रोजाना यह बात सुनकर लड़की सूख कर कांटा हो गई। तब लड़की की माँ बोली कि मैं तुझे अच्छा खिलाती हूँ, अच्छा पहनाती हूँ, फिर भी तू सूखती क्यों जा रही है? तो वह लड़की बोली कि माँ, जब मैं दूब लेने जाती हूँ तो पीपल में से एक आदमी बोलता है कि आ मेरी अर्धब्याही, उसने मेहंदी लगा रखी है, सहरा बांध रखा है। तो उसकी माँ उठी और बोली कि चल मैं जाके देखती हूँ। जब उसकी माँ पीपल के पेड़ के पास गई तो उसके माँ ने आवाज लगाई कि तुम कौन हो और मेरी बेटी को क्यों परेशान कर रहे हो?
उसकी माँ ने देखा कि ये तो उसका जमाई है। वह अपने जमाई से बोली कि यहाँ क्यों बैठा है, मेरी बेटी को अर्धब्याही कर दिया और अब क्या करेगा। तब वह बोला कि मेरी माँ ने चौथ माता का तिलकुट बोला था, उसने नहीं किया और चौथ माता नाराज हो गई और मेरे को यहाँ बिठा दिया। लड़की की माँ साहूकारनी के पास गई और बोली कि तुमने सकट चौथ का कुछ बोला था क्या? तब साहूकारनी बोली कि तिलकुट बोला था। फिर साहूकारनी बोली कि अगर मेरा बेटा आ जाए तो मैं ढाई मन का तिलकुट करूंगी। गणेश चौथ माता राजी हो गए और उस लड़के को जहां से उठाया था वहीं लाकर बिठा दिया। लड़के का विवाह हो गया। तब साहूकारनी ने ढाई मन का तिलकुट किया और कहा कि हे सकट चौथ माता, आपकी कृपा से मेरे बेटे बहू घर आ गए हैं। अब मैं हमेशा तिलकुट करूंगी और आपका व्रत करूंगी। हे चौथ माता, जैसे आपने साहूकारनी के बेटे बहू को मिलवाया, वैसे ही इस कहानी को कहते सुनते हुकारा भरते सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखना, सभी की संतान की रक्षा करना। इसके बाद हम एक विनायक जी यानी कि गणेश जी की कहानी सुनेंगे। तो गणेश जी की कहानी शुरू करते हैं। एक बार एक देवरानी थी, एक जेठानी थी। देवरानी अमीर थी, जेठानी बहुत गरीब थी। जेठानी देवरानी के घर काम करती थी। जो भी बचा कुचा बच जाता वो ले आती और अपने बच्चों को खिला देती। इसी तरह से उसका गुजारा चल रहा था। आया सकट चौथ का व्रत। अब जेठानी ने सकट चौथ का व्रत रख लिया। व्रत रखा था तो इसलिए वो देवरानी के घर काम करने नहीं गई। बच्चे आए, माँ कुछ खाने को दो, माँ कुछ खाने को दो। अब खाने को कहाँ से दे, जब काम करने ही नहीं गई तो लेके भी कुछ नहीं आई, अब खाने को कहाँ से आए। बच्चे रोने लग गए। जब आदमी घर आया तो देखा कि बच्चे रो रहे हैं और वो बैठी है, काम करने भी नहीं गई, खाने पीने का भी कुछ नहीं मिला तो गुस्से में आके जिठानी के खूब मारे, पीट कूट के एक कोने में फेंक दी। सारा दिन कोने में पड़ी रही। शाम हो गई। शाम के टाइम विनायक महाराज घर आए। विनायक महाराज बोले, बेटा शौचालय कहाँ है, मैं तो पोटी करके आऊंगा। अब वो बोली, महाराज सारा ही घर शौचालय है, जहां मन करे वहां कर ले। पिटी कुटी तो पड़ी थी, उसको कहाँ इतना होश था। अब विनायक महाराज बोले कि बेटा हाथ कहाँ पोंछूं? बोली, महाराज मेरे सिर पे पोंछ लो। विनायक महाराज उसके सिर के हाथ पोंछ के चले गए। अब उस दिन विनायक महाराज का सेठ के घर वासा था। हीरे मोती सोना चांदी खा के आए थे। अब पूरे घर में सुबह उठ के देखा तो हीरे मोती सोना चांदी धनी धन भर गया। जेठानी धन समेटने लग गई, पूरा दिन धन समेटने में निकल गया। अब देवरानी ने खूब इंतजार करा, जिठानी आएगी काम करने, जिठानी आएगी काम करने, जिठानी ना जा पाई। अब देवरानी ने अपने बच्चे भेजे, जाओ अपनी ताई जी को बुला के लेके आओ, आज काम कौन करेगा।
बच्चे गए, ताई जी ताई जी घर आ जाओ, काम कर दो। जिठानी बोली, बेटा मेरा ही काम कोई कर दे, आज तो मेरा ही काम नहीं सिमटा है। बच्चों ने जाके अपनी मम्मी को कह दी, मम्मी मम्मी ताई जी के घर में तो धन ही धन भरा है, सारे घर में हीरे जवाहरात सोना चांदी जगमग जगमग हो रही है। अब देवरानी तो भागी भागी आई, जी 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 क्या करा, आन करा बिनान करा। बोली, बहन ना आन करा ना बिनान करा, कल मेरा सकट चौथ का व्रत था, मैं काम करन ना जा पाई, तेरे जेठ ना आके मैं खूब पीटी। अब मैं तो पीटी कूटी बैठी थी, विनायक महाराज आए, देवरानी को सारी बात बता दी। अब देवरानी अपने घर गई, घर जाके अपने आदमी को बोली कि मेरे मार। उसका आदमी बोला, भगवान मेरी भाभी तो भूखी पिसाई गरीबी में पीटी थी, तू छिकी छिकाई भी क्यों पीटे, सब कुछ होते सराते भी। बोले ना मेरे मार। उसने बहुत बार मना करी पर मानी ना। देवरानी बोली मेरे मार। अब आदमी को आया गुस्सा, दमड़ दमड़ अच्छी देही तोड़ दी, अच्छी कूट दी और कूट पीट के कोने में जाके बैठ गई। शाम को विनायक महाराज घर आए। विनायक महाराज बोले, बेटा शौचालय कहाँ है, मैं तो पोटी जाऊंगा। अब वो बोली, महाराज पूरे घर में झाड़ू पोछा लगा के बिल्कुल साफ कर रखा है, जहां मन करे वहां करो। अब विनायक महाराज ने तो पूरे घर में पोटी कर दी। विनायक महाराज बोले, बेटा कहाँ पोछूं? तो बोली, महाराज आज ही सिर धोया है, मेरे सिर पे पोंछ लो। सिर पे पोंछ के चले गए। अब उस दिन विनायक महाराज का तेली के घर वासा था, निरी खल खा के और तिल खा के आए थे। अब सुबह जब उठी तो देखे कि घर में तो सड़ाव सिड़े है, पूरे घर में बदबू ही बदबू, सिड़ाव सिड़ रहा है। जितना समेटे उतना और फैल जाए, जितना समेटे उतना और फैल जाए। भागी भागी गई, विनायक महाराज के पैर पकड़ लिए। हे विनायक महाराज माफ कर दो, आपने ही फैलाया है, आप ही समेटोगे। विनायक महाराज बोले कि तेरी जिठानी तो भूखी प्यासी सकट चौथ के व्रत करके बैठी थी, उसके मन में कोई लालच नहीं था तो उसको अनधन लक्ष्मी दिया, तेरे मन में लालच था तो तेरे को दलदर दिया। देवरानी ने तो पैर पकड़ लिए और विनायक महाराज से माफी मांगी। विनायक महाराज ने सब समेट दिया और देवरानी को माफ कर दिया। हे विनायक महाराज, जैसी जिठानी के साथ करी वैसी सबके साथ करियो, और जैसी देवरानी के साथ करी वैसी किसी के साथ मत करियो। इस कहानी को कहते सुनते हुकारा भरते सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखियो। देखिए इस तरह से हमारी सकट चौथ व्रत कथा पूर्ण हो जाएगी। कथा सुनने के बाद जो हमने हाथ में तिल लिए हैं, इसमें से कुछ तिल हम गणेश जी को समर्पित करेंगे, कुछ जल के लोटे में डाल देंगे और आधे तिल हम अपने पल्लू में बांध लेंगे। जो भी आपने पीलिया ओढ़ा है या जो भी चुनरी ओढ़ी है उसके पल्लू में आप बांध लें और उसके बाद जब रात को चांद निकलेगा तब ये पल्लू से खोल के हम चांद को इससे अर्घ दे देंगे। चाहे तो किसी अलग बर्तन में भी ये तिल रख सकते हैं। और देखिए इसके बाद जो ये जल का लोटा है ये हम सूर्य देवता को अर्घ दे आएंगे। क्योंकि हम ये कहानी दिन में सुनते हैं तो उस कहानी सुनने के बाद हम ये लोटा सूर्य देवता को अर्घ दे देंगे। रात को चंद्रमा को अर्घ देने के लिए हम अलग से जल लेंगे। इस तरह से हमारी सकट चौथ व्रत कथा पूर्ण होती है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।